चलिए मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कल हम लोगों ने Redemption of Debenture का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट सीखा था यार। क्या सीखा था हमने? पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट। और Redemption of Debenture में पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट सीखा था और मैंने आपको कहा था कि यार इसमें कौन कौन से कॉन्सेप्ट हैं जो हमारे काम आने वाले हैं। क्या बोला मैंने? कौन कौन से हमारे कॉन्सेप्ट हैं जो हमारे काम आने वाले हैं। तो मैंने कहा यार ये सात कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पढ़े थे और साथ में ये भी हम लोगों ने ट्रेस कर लिया था कि हर कॉन्सेप्ट के सामने एंट्री कितनी है, हर कॉन्सेप्ट के सामने एंट्री कितनी है। Do you remember that? अरे बोलो मेरे प्यारे बच्चों, do you remember that? तो मैंने कहा यार अगर आप लोगों को ये दिमाग में पूरा का पूरा सेटअप है, क्योंकि मैंने एक एक कॉन्सेप्ट बहुत ही डिटेल में अच्छे से आप लोगों के साथ डिस्कशन किए थे, सातों कॉन्सेप्ट्स की एंट्री भी हम लोगों ने देख ली थी, हाँ या ना? तो मैंने कहा अब हम चलते हैं सेकंड नंबर के पॉइंट पे। किस पे चलते हैं? सेकंड नंबर के पॉइंट। तो सेकंड नंबर का पॉइंट जब अपन बात करेंगे बेटा, तो हम किस बारे में बात करेंगे? हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कि सेकंड नंबर के पॉइंट में कि रिडम्पशन होता कैसे कैसे। क्या बोला मैंने? रिडम्पशन। तो मैं यहाँ पे हेडिंग डाल रहा हूँ मेथड्स ऑफ रिडम्पशन। क्या डाल रहा हूँ मेरा मैं हेडिंग? मेथड्स ऑफ रिडम्पशन, ठीक है। मेथड्स ऑफ रिडम्पशन। ये मेथड्स ऑफ रिडम्पशन की क्या बात है बेटा? मेथड ऑफ रिडम्पशन की ये बात है कि अलग अलग टाइप के मेथड्स होते हैं। सबसे पहले आप रिडम्पशन करना चाहो तो आप लमसम में कर सकते हो। कैसे कर सकते हो आप? लमसम मतलब एक साथ। लमसम मतलब क्या हो गया? एक साथ। समझाते हैं अभी लमसम का मतलब। मान लो आपके पास आपके पास रुपीस टेन लाख के डिबेंचर्स हैं। कितने के डिबेंचर्स हैं? रुपीस टेन लाख। आ रहा समझ में? आपने क्या किया, एक साथ आपने एक साथ आ रहा समझ में, एक साथ आपने रिडीम कर दिए दस लाख के। एक साथ आपने क्या कर दिए? रिडीम कितने के कर दिए? पूरे टेन लैक्स के। इसको हम कहते हैं, क्या बोलते हैं बेटा? रिडम्पशन इन लमसम। आ रहा समझे? रिडम्पशन इन लमसम। अब मैंने कहा सेकंड की जब हम बात करते हैं तो मैंने कहा मेरे पास है बाय ड्रॉ ऑफ लॉट्स या बाय एनुअल ड्रॉइंग्स, कुछ ऐसा। आ रहा समझे? इंस्टॉलमेंट भी कह सकते हो। तो मैंने कहा यहां पे हम कह रहे हैं बाय एनुअल या बाय ड्रॉ ऑफ लॉट्स भी कह सकते हो, थोड़ा सा अलग वर्ड यूज करते हैं, ठीक है। या फिर आप इसको ऐसा भी मान सकते हो इन इंस्टॉलमेंट। सर इंस्टॉलमेंट में कैसे होता है, मैं समझने के लिए बोल रहा हूँ कि क्या है क्या नहीं, अभी पता पड़ेगा। मान लो आपके पास दस लाख रुपए के डिबेंचर्स हैं, कितने के डिबेंचर्स हैं? दस लाख रुपए, ठीक है। अब ये जो दस लाख रुपए के डिबेंचर्स हैं, आपने इनको अलग अलग टाइप में बाइफर्केट किया। आपने इधर आपने बाइफर्केट किया, इधर आपने बाइफर्केट किया, इधर किया। आप समझना, आपने थर्टी फर्स्ट मार्च, क्या बोला मैंने, थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 से रिडम्पशन स्टार्ट किया और कुछ रिडम्पशन आपने थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 को किया, कुछ रिडम्पशन आपने थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 को किया, ठीक है। देखो यहां पे आपने तीन लाख के रिडीम किए, यहां पे आपने चार लाख के रिडीम किए, यहां पे आपने वापस कितने लाख के रिडीम किए? तीन लाख। मुझे बताओ क्या दिमाग में सेटअप है? क्या आपको दोनों में डिफरेंस समझ में आ रहा है? ओके। मैंने कहा उसके बाद में थर्ड मेथड, टोटल चार है, टोटल चार है। बाय कन्वर्जन, क्या बोला मैंने यहाँ पे? बाय क्या है? कन्वर्जन। आ रहा सुनिए, बाय कन्वर्जन, इसका मतलब आपके पास दस लाख के डिबेंचर्स थे, टेन लाख के डिबेंचर्स थे, आपने इन लोगों को कहा, बोले यार तुम्हें अब हम शेयर्स दे देते हैं। क्या दे देते हैं? शेयर्स। तो ये भी एक तरीका है। सर रिडम्पशन कैसे हुआ? पेमेंट तो हुआ ही नहीं। अरे पेमेंट कैश में नहीं हुआ, बट कैसे हुआ? शेयर्स। अरे हाँ या ना, कई बार ऐसा होता है बाय कैंसलेशन। क्या बोला अपन ने? बाय कैंसलेशन, ठीक है। कैंसलेशन मतलब आपके जो डिबेंचर्स हैं, ये मेथड आगे आएंगे सारे के सारे। इसमें क्या होता है, आपके पास दस लाख रुपए के डिबेंचर्स हैं, राइट। अब आप क्या करते हो, ये दस लाख रुपए के डिबेंचर्स आपके ना स्टॉक मार्केट में एक्सचेंज पे, स्टॉक एक्सचेंज पे ट्रेड हो रहे हैं। स्टॉक एक्सचेंज पे क्या हो रहे हैं? ट्रेड हो रहे हैं, ठीक है। तो आप क्या करते हो, यहां से स्टॉक एक्सचेंज से डिबेंचर्स को बाय करते हो, ठीक है, और फिर उनको कैंसिल करते जाते हो। जैसे जैसे आपके पास पैसा है बाय करते जाते हो, वापस बाय करोगे, क्या करोगे फिर? कैंसिल करते जाओगे। सर कैंसिल मतलब आपके डिबेंचर आपने पहले इशू किए थे, इशू करने के बाद आपने क्या किया, पैसा लेके आए। अब पैसा लेने के बाद आपके पास तो पैसा आ गया, अब आपने धंधा स्टार्ट कर दिया, धंधा चल रहा है बढ़िया, आपके पास पैसा आता जा रहा है। अब आपने देखा कि यार पांच साल पहले मैंने डिबेंचर दिए थे और दस साल बाद उनको रिडीम करना है, but today you have the good cash flow, तो आप स्टॉक एक्सचेंज पे जाके वही डिबेंचर खरीद लोगे। फायदा क्या है उससे? अब उन पे ब्याज नहीं देना पड़ेगा। क्या नहीं देना पड़ेगा? अब आपके पास एक इन्वेस्टमेंट है डिबेंचर्स में जो कि खुद का ही है, तो आपके पास जो लायबिलिटी आपने इशू करते हुए क्रिएट की थी दोनों को सेट ऑफ कर दोगे, एसेट और लायबिलिटी को, तो कैंसिल करके दोनों क्या हो जाएंगे, काइंड ऑफ रिडीम हो जाएंगे। अरे यस के नो यार, ये आगे देखेंगे अपन, कहाँ देखेंगे बेटा, आगे देखेंगे, अभी नहीं, अभी बस आप थोड़ा सा समझो कि ये चार तरीके हो सकते हैं। कितने तरीके हो सकते हैं बेटा? चार। हो सकता है आपको कैंसिलेशन वाला भी बहुत ज्यादा समझ में ना हो, बस आप यही समझो कि इसमें आपने स्टॉक एक्सचेंज के खुद के डिबेंचर ही खरीद लिए, तो खुद के डिबेंचर आ गए आपके पास और आपने पहले लायबिलिटी क्रिएट करी थी, तो दोनों को आप कैंसिल आउट कर देते हो। यस के नो, कैसे होता है क्या होता है वो आगे देखेंगे। कॉपी मारो इसको फटाफट। बाय ड्रॉ ऑफ लॉट का मतलब होता है कि जैसे मान लो बहुत सारे डिबेंचर हैं, अब कैसे पता पड़ेगा कि ये तीन लाख किसको देने हैं, तो उन डिबेंचर्स को ड्रॉ करते हैं लॉट में से कि किसको इस बार रिडीम करना है।
हो गया गाइस कॉपी? जल्दी ले कॉपी मारो गाइस, लास्ट वन एंड हाफ मिनट, फिर अपन आगे स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करें, चलिए हो गया बेटा सबका कॉपी। अब गाइस हम लोग ना एक क्वेश्चन पिकअप करते हैं, हम एक क्वेश्चन पिकअप करते हैं, ठीक है, और थोड़ा सा आप आइडिया दीजिएगा कि ये कौन से वाले में आपके हिसाब से फॉल करेगा, फिर अपन लोग आगे बढ़ेंगे, राइट। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर वन कर रहे हैं हम Redemption of Debentures का। क्वेश्चन नंबर वन कर रहे हैं हम Redemption of Debentures का। देखो क्या कहता है क्वेश्चन, आराम से देखते हैं, जज अभी कुछ भी नहीं करना है, क्वेश्चन करते करते हमें सीखना है इसको, बेसिक्स हम लोग ऑलरेडी सीख के आए हुए हैं। The following balances appeared in the books of a company, unlisted company other than AIFI, banking company, non-banking financial company, NBFC, housing finance company, HFC. On 31st December 2021. अब on 31st December 2021 हमारे पास क्या बैलेंस है? 6% मॉर्गेज 10,000 डिबेंचर्स है, जिसमें से एक डिबेंचर कितने का है? 100 रुपए का। तो टोटल कितना हो गया? टोटल कितना हो गया? ओके, तो मैं एक काम करता हूँ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए यहाँ पे एक ऐसे ही बैलेंस शीट एनालिटिकल बना के रखता हूँ और हम लोग यहाँ पे डेटा डालना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे हम लोग डेटा डालना स्टार्ट करेंगे, जो जो हमारे को डेटा मिलता जाएगा, सो that आप बढ़िया तरीके से एनालाइज कर पाओ। मैं मानता हूँ सिक्स परसेंट मॉर्गेज डिबेंचर्स हैं और वो डिबेंचर हैं दस लाख रुपए के। कितने के हैं वो डिबेंचर? दस लाख। नेक्स्ट, Debenture redemption reserve DRR for redemption of debentures, कितने के बेटा डिबेंचर्स? पचास हजार रुपए का, मतलब Redemption of Debentures के लिए। और डीआरआर का बैलेंस है कितना? फिफ्टी थाउजेंड। तो डीआरआर का बैलेंस फिफ्टी थाउजेंड है। डीआरआर का बैलेंस क्या है? फिफ्टी थाउजेंड। अब देखो इन एक एक चीज को हमें समझना है, क्वेश्चन करने से ज्यादा यह है कि इंपॉर्टेंट के एक एक आइटम जो आपकी आंखों के सामने आ रहा है, are you able to understand वो आइटम आप कहां से बोरो करके लेके आ रहे हो। उसके बाद में आप देखोगे investment in deposit with a scheduled bank free from any charge और लीन, कितना है बेटा यहाँ पे? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो मुझे बताओ ना इन्वेस्टमेंट कितना है डिपॉजिट्स में, इन्वेस्टमेंट कितना है? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ वन लाख फिफ्टी थाउजेंड इन्वेस्टमेंट। आप समझ गए ना ये कौन सा वाला इन्वेस्टमेंट है? D dot R dot R dot I, debenture redemption reserve investment. तो यहाँ पे कितना है इन्वेस्टमेंट? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ओके। और ये फोर परसेंट इन्वेस्टमेंट है, मतलब चार परसेंट इस पर ब्याज मिलता है। अमाउंट बैलेंस कितना गया? One lakh fifty thousand, okay great. चलिए अब मैंने कहा उसके बाद में लिखा हुआ है कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर को हर बार इसमें ब्याज आता है। Bank balance with the company is rupees nine lakh. Company के पास बैंक बैलेंस कितना है? नाइन लाख रुपीज। तो मैंने कहा यहाँ पे आए और यहाँ पे आने के बाद बैंक में जो बैलेंस है, बैंक बैलेंस जो है वो कितना है? नाइन लाख। क्लियर है? इसके अलावा क्या और कोई चीज दे रखी है? नहीं। Interest on debenture has been paid up to thirty first December two thousand twenty one, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये कह रहा है कि यार ऑन ट्वेंटी एट्थ और February two thousand twenty two the investment were realized at par and debentures were paid off at rupees one zero one. अब मुझे बताना ना, अगर डिबेंचर्स एक सौ एक रुपया में पे ऑफ हो रहे हैं, एक सौ एक रुपये में पे ऑफ हो रहे हैं और डिबेंचर था सौ रुपए का, इसका मतलब you are paying off premium of rupees one. Debentures total कितने हैं बेटा? दस हजार। तो दस हजार इंटू एक कितना हुआ प्रीमियम ऑन रिडम्पशन? टेन थाउजेंड। क्या यहां तक का क्लैरिटी है अपने को? मैंने कहा उसके बाद आप देखो कि हमें ये करना है कि पूरे के पूरे ये कह रहा है लेजर बना दो। लेजर मतलब हर एक चीज जो भी अपने को दिखेगा सबका लेजर बना डालेंगे। बट मैंने कहा यहां तक की कहानी अपने को क्लियर हो गई। हम यहाँ पे और डेटा आपके लिए लिख लेते हैं कि अब हुआ क्या, twenty eighth of February, right, twenty eighth of February two thousand twenty two को हमने डिबेंचर्स को रिडीम किया। डिबेंचर्स को क्या किया? रिडीम किया। एट व्हाट रेट? one zero one. हमने डी आर आर आई हमने क्रिएट कर रखा है, राइट, उसको हमने सेल किया एट पार।
आरएस में सोल्ड एट पार, आरएस में। उसके अलावा कोई हमारे पास ऐसा डेटा नहीं है। तो अब जब भी ये क्वेश्चन देखोगे आप, अब सबसे पहले आपके दिमाग में क्या चीजें आनी चाहिए वो मैं अब आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले जैसे ही क्वेश्चन देखा, हमारे को कुछ चीजें हमारे दिमाग में सेटअप होके आनी चाहिए। अगर मैं आपसे पूछूं ये यहाँ पे मॉर्गेज डिबेंचर्स कहाँ से आया, क्या पूछूं मैं यहाँ से आपको, मॉर्गेज डिबेंचर्स कहाँ से आया, तो आपके दिमाग में क्लैरिटी होनी चाहिए कि ये मॉर्गेज डिबेंचर कैसे आया होगा। हमने पहले इशू करा होगा bank account debit to debenture application, debenture application to six percent mortgage. Issue में हम पूरा पढ़ के आए, इसका मतलब हमारी डिबेंचर एक लाइबिलिटी हुई क्योंकि हमने पैसा लिया, राइट। अब ये डीआरआर कैसे आया, कल मैंने कॉन्सेप्ट ऑफ डीआरआर समझाया था, तो हमने क्या कहा था, कॉन्सेप्ट ऑफ डीआरआर क्या कहता है कि कॉन्सेप्ट ऑफ डीआरआर ये कहता है कि डीआरआर क्रिएट होगा, कैसे क्रिएट होगा, आप पीएनएल से कहाँ ट्रांसफर करोगे पैसा, डीआरआर में। तो इसका मतलब पीएनएल से अभी तक डीआरआर में कितना ट्रांसफर हो चुका है, फिफ्टी थाउजेंड। कितना ट्रांसफर हो चुका है, फिफ्टी थाउजेंड। क्लियर है। तो सबसे पहला आपके लिए जो यहाँ पे एक आता है नोट नंबर वन। अब ये नोट नंबर वन क्या है, ये है अमाउंट रिक्वायर्ड इन डीआरआर। हमने कल कॉन्सेप्ट पूरा पढ़ लिया था, मैंने कहा था क्वेश्चन आएगा तब आगे बात करेंगे क्योंकि धीरे धीरे डाइजेस्ट होता है चीजें, राइट। अब अमाउंट कितना होना चाहिए डीआरआर में, डिबेंचर कितने रिडीम कर रहे हो आप, दस लाख के, डीआरआर में बैलेंस कितना है, तो इसका मतलब आपको ये दिमाग में सेटअप कर लेने का है कि अगर मैं डीआरआर क्रिएट कर रहा हूं तो नॉर्मली बहुत सारे केसेस ऐसे भी होते हैं जहां डीआरआर रिक्वायर्ड नहीं होता है, बट वो हम एंड में देखेंगे आराम से। अभी हम स्टैंडर्ड केस देख रहे हैं जो सब जगह होगा, वो ये है कि नॉर्मल केसेस में आपको डीआरआर चाहिए ten percent of face value of debentures. क्या चाहिए, ten percent of face value of debentures. तो मुझे बताओ ना, बैलेंस इन डीआरआर, यहाँ पे बैलेंस रिक्वायर्ड इन डीआरआर लिख देते हैं, रिक्वायर्ड इन डीआरआर। मुझे बताओ ना कितना का आप रिडीम कर रहे हो, दस लाख। दस लाख का दस परसेंट कितना होना चाहिए, कितना होना चाहिए, वन लाख। तो मैं यहाँ पे आया और यहाँ पे मैंने वन लाख डाल दिया, सही है। मुझे बताओ अवेलेबल बैलेंस कितना है, what is the available balance, available balance कितना है मेरे प्यारे लाडलो, can I say that available balance is fifty thousand. So available balance अगर फिफ्टी थाउजेंड है तो amount to be transfer to DRR कितना आ गया, amount to be transfer to DRR सही है। कितना है amount to be transfer to DRR? पचास हजार। गाइस देखो मैं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको लेके चल रहा हूँ। कल पूरा इंट्रोडक्शन दिया, आज इसके थ्रू पूरा रिवाइज कराऊंगा मैं और एक एक आइटम बताऊंगा कहाँ से कैसे क्या पैसा जा रहा है। एम आई मेकिंग सेंस? तो क्या आपके दिमाग में सेटअप है ये पक्का? चलिए, तो मैंने कहा ये आ गया अमाउंट इन डीआरआर कितना होना चाहिए। इसका मतलब हमारे को डीआरआर में पचास हजार और ट्रांसफर करना है। कहाँ से ट्रांसफर होगा ये डीआरआर में? कहाँ से ट्रांसफर होगा? पीएनएल से। कहाँ से ट्रांसफर होगा? और जब पूरा रिडम्पशन हो जाएगा ये बैलेंस कहाँ जाएगा? जनरल रिजर्व। कहाँ जाएगा? General reserve. क्लैरिटी है? ओके। अब मैंने कहा आगे बढ़ते हैं। मैंने कहा कि अब इस पूरी की पूरी कहानी में मेरे को बस एक और चीज चेक कर लेता हूं मैं सिर्फ अपनी नॉलेज के लिए। मैंने कहा यार बाकी सब तो रिक्वायरमेंट चलो फुलफिल हो गया, हो जाएगी। मेरे को दस लाख के डिबेंचर्स रिडीम करने हैं और प्रीमियम भी दे रहा हूं दस हजार, तो टोटल पैसा कितना चाहिए? टेन लाख टेन थाउजेंड। बैंक में कितना बैलेंस है? नौ लाख। इन्वेस्टमेंट बेचेंगे डेढ़ लाख का तो कितना हो जाएगा? साढ़े दस। कितना हो जाएगा? साढ़े दस। तो क्या मेरे पास सफिशिएंट बैलेंस है पेमेंट करने के लिए? बिल्कुल ये भी है। दूसरा सर डीआरआर का तो आपने बता दिया, ये डीआरआई कितना होना चाहिए? तो मैंने कहा हमेशा डीआरआई जो है वो पंद्रह परसेंट होना चाहिए। जैसे टेन परसेंट डीआरआर होता है वैसे डीआरआई कितना होना चाहिए? डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व इन्वेस्टमेंट कितना होना चाहिए? फिफ्टीन परसेंट के आसपास इसको अपने को मेंटेन करके रखना है जिस साल में हम रिडम्पशन कर रहे हैं। ठीक है, तो अब आराम से बिल्कुल धीरे धीरे, बिल्कुल धीरे धीरे पहले मुझे बताओ इनमें से कौन सी वाली चीज तुम्हें अच्छे से आती है। मेरे हिसाब से तुम्हें ये सिक्स परसेंट डिबेंचर वाला अकाउंट अच्छे से बनाना आता है। कौन सा वाला अकाउंट? डिबेंचर वाला। तुम्हें डीआरआर वाला भी बहुत अच्छे से मेरे हिसाब से बनाना आता है। आ रहा सुनने? तुम्हें डीआरआई वाला जो अकाउंट है वो अभी थोड़ा थोड़ा साथ में एफर्ट डालना पड़ेगा और बाकी मुझे नहीं लगता ज़्यादा कोई प्रॉब्लम होने वाली है। तो एक बार अपन क्या करते हैं, आप खुद अपने हाथों से एक सवाल कर लोगे तो तुम्हें मज़ा आ जाएगा। तो इसलिए मैं कर रहा हूँ, फिर बाद में आप आराम से कॉपी कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं बनाना चाहूँगा, सबसे पहले मैं बनाना चाहूँगा कौन सा अकाउंट मेरे प्यारे बच्चों? सबसे पहले मैं डिबेंचर अकाउंट बनाता हूँ, क्योंकि जो हमें आता है पहले हम वो बनाएंगे, राइट, ताकि हमारे को थोड़ा थोड़ा कॉन्फिडेंस आता रहे कि यहाँ पे हो क्या रहा है। उसके बाद में हम कौन सा अकाउंट बनाएंगे? उसके बाद हम कौन सा बनाएंगे? डीआरआर बना देंगे। उसके बाद हम कौन सा बनाएंगे? डीआरआरआई बना देंगे। उसके बाद में, उसके बाद में हम, उसके बाद में हम बना देंगे हमारा बैंक अकाउंट भी बना देंगे क्या?
बना ही देते हैं बैंक अकाउंट भी। और SPR account, premium on redemption account sorry, वो भी बना देते हैं, राइट। क्या हो गया यार इसको? चलिए तो हम पहले ये सारा का सारा एक बार यहाँ पे बना के रेडी रखने की कोशिश करते हैं। आप भी मेरे साथ साथ फॉर्मेट बना सकते हो, वो ऊपर वाला पार्ट बाद में कॉपी कर लेना। फॉर्मेट आप साथ साथ बनाना स्टार्ट कर सकते हो ताकि एकदम से आपको जब जब मैं भी बना रहा हूँ साथ साथ बना लोगे तो टाइम कम वेस्ट होगा। कितना परसेंट डिबेंचर्स है? Six percent. Six percent, but नाम भी तो है इसका मॉर्टगेज यार, मॉर्टगेज नाम है ना। आराम से बिल्कुल धीरे धीरे पूरा क्वेश्चन होगा तब दिमाग में सेट होगा यार, जब तक एक क्वेश्चन पूरा नहीं करेंगे आपके दिमाग में सेटअप नहीं होगा ये। Six percent mortgage debenture account, यहां पे कौन सा अकाउंट बना रहे हैं अपन? Debenture redemption reserve account, debenture redemption reserve account. यहाँ पे नाम दे रखा है इन्वेस्टमेंट इन डिपॉजिट्स, तो अपन भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट इन डिपॉजिट डालेंगे, राइट। यहाँ पे हम लोग बैंक अकाउंट बना लेंगे। हाँ जी, डन है गाइस, पक्का? स्टार्ट करूं फिर मैं? चलो भैया स्टॉप राइटिंग नाउ, हो गया समय लिखने वाला। चलिए सबसे पहले मुझे बताओ डिबेंचर्स का मेरा बैलेंस कितना है? डिबेंचर का मेरा बैलेंस कितना है? तो मैंने कहा यहां पे मैं डेट कॉलम में आऊंगा और डेट कॉलम में सबसे पहले क्या लिखूंगा मैं?
फर्स्ट जनवरी, अरे समझो ना ये कौन सा वाला ईयर, ये यहाँ पे कुछ दे रखा है क्या? यहाँ पे देखो बैलेंसेस दे रखे हैं इकतीस दिसंबर के, इसका मतलब हम क्या मान रहे हैं कि ये स्टार्ट कब हो रहा है, ईयर कब हो रहा है, फर्स्ट जनवरी से कहाँ जा रहा है, ओके। तो मैंने कहा अगर मैं यहाँ पे देखूं तो फर्स्ट जनवरी को अगर मेरा बैलेंस आने का है तो वो क्या बैलेंस आएगा? अगेन यार इस क्वेश्चन में ना एक और चीज है, अगर आप देखोगे तो इस क्वेश्चन में ऐसा दे रखा है the following balances appeared in the books of the company as on thirty first December, as on what बेटा, थर्टी फर्स्ट। अब इसमें क्या प्रॉब्लम है, यहाँ पे डेट का भी एक चक्कर है कि डेट आपको कहीं दे नहीं रखी है, मतलब एक्सेप्ट this, उसके अलावा डायरेक्ट दे रखा है कि आपने ये किया, राइट। अब यहाँ पे कहीं दे नहीं रखा है कि यार हमने ये जो अकाउंट्स हैं, हमारा अकाउंट इकतीस मार्च को खत्म हो रहे हैं, अरे हाँ या ना, हमारे को ये भी नहीं दे रखा है कि यार ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर को खत्म हो रहे हैं, तो ऐसा कोई हिंट मुझे यहाँ पे पूरा मिल नहीं रहा है। तो आप एक चीज कर सकते हो, आप ना या तो अजम्पशन थर्टी फर्स्ट मार्च का भी ले सकते हो या कहाँ का ले सकते हो, थर्टी फर्स्ट। ओके, मैं आपको जैसे मॉड्यूल का क्वेश्चन है, मैं आपको ये बता सकता हूँ कि मॉड्यूल में इंस्टीट्यूट ने क्या लिया है, बट मैं आपको दोनों विंडो दे रहा हूँ। एक सेकंड मेरे पास होगा ही नहीं। हाँ, तो मैं आपको मॉड्यूल में बता सकता हूँ, मेरे हिसाब से मॉड्यूल में इसको मार्च लिया होगा उन्होंने, मेरे हिसाब से, एक बार चेक कर लेना फिर भी। मॉड्यूल में मेरे हिसाब से इसको क्या लिया होगा उन्होंने, मार्च लिया होगा। बट यहाँ पे थोड़ा सा ना कॉन्ट्राडिक्शन है, यहाँ पे पता नहीं पड़ेगा अपने को डायरेक्टली देख के, तो एग्जाम में मैं स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहा हूँ, मतलब अगर आप from my point of view देखोगे तो आई तो नो कि इंस्टीट्यूट ने जब ये सॉल्यूशन दिया उन्होंने क्या अजम्पशन लिया, मार्च। बट आप जब ले रहे हो तो आप मार्च या दिसंबर दोनों में से कोई भी लेने वाली स्थिति में जब हो तो आप प्लीज हमेशा नीचे नोट डालो। क्या डालो, नोट। आ रहा समझ, कोई भी कंफ्यूजन वाली स्टेज हो ऑलवेज रिमेंबर आपको क्या करना है, नोट डालना है। क्या डालना है आपको? चलिए, तो मैंने कहा यहाँ पे फर्स्ट जनवरी को मेरे पास बैलेंस है और मेरे पास फर्स्ट जनवरी को बैलेंस क्या है बेटा, फर्स्ट जनवरी को मेरे पास यहाँ पे बैलेंस क्या है, बाय बैलेंस क्या है मेरे पास, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन क्या है बेटा यहाँ पे दस लाख। तो यहाँ पे आए अपन और यहाँ पे आके अपन ने टेन लाख रुपीज, टेन लाख रुपीज लिख दिए। मुझे बताओ ना ये क्या आ गया मेरा पर्टिकुलर्स, ये मेरा क्या आ गया अमाउंट। यहाँ पे आया मैं, यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे मैंने क्या लिखी डेट, यहाँ पे मैंने क्या लिखा पर्टिकुलर्स, और यहाँ पे मैंने क्या लिखा amount. Now listen to me very carefully, मैं डिबेंचर डिबेंचर अकाउंट क्लोज करना चाह रहा हूँ और डिबेंचर डिबेंचर अकाउंट क्लोज करूंगा मैं। अब आप थोड़ा सा मुझे बताओ, अब आप क्या कर रहे हो, इन डिबेंचर को पेमेंट करोगे?
डिबेंचर को क्या करोगे तुम? पेमेंट। अब इसमें भी दो है, क्या आप डायरेक्टली डिबेंचर को पेमेंट कर दोगे या ये अमाउंट डिबेंचर होल्डर में ट्रांसफर करोगे? कहाँ ट्रांसफर करोगे? होल्डर। तो ये ध्यान रखना, हम लोग क्या करेंगे ये पैसा, बट जैसे डिबेंचर होल्डर में ट्रांसफर करोगे तो एक और लेजर बनाना पड़ेगा जिसका नाम क्या होगा? डिबेंचर होल्डर। तो मैंने कहा मैं यहाँ पे चलता हूँ, और ये मुझे बताओ कौन सी डेट को होगा? 28 फरवरी 2022। और आप यहाँ पे क्या लिखोगे? टू डिबेंचर होल्डर्स, और यहाँ पे आप क्या लिख दोगे? 10 लाख। और ये अकाउंट मेरा यहीं क्लोज हो जाएगा, मतलब इस अकाउंट में तो कोई बैलेंस ही नहीं बचेगा। तो क्या एक अकाउंट हमने सक्सेसफुली क्लोज कर दिया? क्या हमने एक अकाउंट सक्सेसफुली क्लोज कर दिया? अब अगेन आप देखो कर क्या रहे हो यार, कोई बच्चा कहेगा नहीं नहीं सर हम तो बहुत मतलब Redemption of डिबेंचर सीख रहे हैं। अरे Redemption of डिबेंचर तो कल सीख गए थे जब हमने वो सात कॉन्सेप्ट पढ़े थे, अब हम उसका एप्लीकेशन कर रहे हैं। यहाँ पे तो आप सिर्फ लेजर सीख रहे हो। क्या सीख रहे हो? लेजर। अब टेक्निकली आपको यहाँ पे ये आना चाहिए कि सर ये बाय बैलेंस आपने क्रेडिट साइड क्यों लिखा, कौन बताएगा? क्योंकि हमारे लिए क्या है, <clears throat> मैंने to debenture holder debit side क्यों लिखा, डेबिट साइड क्यों लिखा? क्योंकि ये लायबिलिटी को मैं पे ऑफ कर रहा हूं, तो लायबिलिटी क्या हो रही है? खत्म हो रही है। तो मैंने अमाउंट ट्रांसफर कर दिया डिबेंचर होल्डर में, लायबिलिटी क्या हो गई अब? खत्म हो गई। मैंने कहा मुझे बताओ डीआरआर का बैलेंस कौन सा होता है, लायबिलिटी या एसेट? लायबिलिटी या asset my dear friends? Liability वाली साइड पे आएगा। हमने प्रॉफिट को ब्लॉक किया है, प्रॉफिट कौन सी साइड आता है? लायबिलिटी साइड। तो मुझे बताओ कौन सा बैलेंस आया इसका, कौन सा बैलेंस आया? सबसे पहले कौन सी डेट का बैलेंस है हमारे पास? जनवरी 2022। क्या लिखोगे? By balance brought down. Amount बोलो, अमाउंट बोलो, 50,000। कितना ट्रांसफर किया माय डियर फ्रेंड्स? अरे हाँ या ना, कितना डाला है यहाँ पे? ठीक है, अभी डेट कॉलम खाली छोड़ दो इसमें। अभी बस ये ध्यान रखो कि एट द एंड ये कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा, रिडम्पशन, रिडम्पशन के बाद कहाँ जाएगा पूरा पैसा? जनरल। डेट छोड़ देना अभी, डेट बाद में करेंगे, डेट एकदम से सारी चीजों को समझेंगे कि कौन सी चीज को कब कब ट्रांसफर करना है। क्लियर है? ये पचास हजार कहां से लाया, समझ में आ गया?
अरे बोलो यार, पचास हजार कहां से लाया? समझ में आ गया? बताओ कहां से लाया? जितना भी रिडम्पशन आप कर रहे हो उसका टेन परसेंट आपको कहां ट्रांसफर करना होता है? डीआरआर में। तो हमारे पास डीआरआर का ऑलरेडी बैलेंस कितना था? पचास हजार। रिडम्पशन कितना कर रहे थे? टेन लैक्स। टेन लैक्स का टेन परसेंट वन लाख। वन लाख में से पचास हजार ऑलरेडी था, तो और कितना बनाना है? पचास। क्या ये बहुत ज्यादा डिफिकल्ट पार्ट है? तो अब मुझे बताओ क्या आपके दिमाग में सेटअप हो रहा है ये अच्छे से? चलिए, तो मैंने कहा यहाँ पे वन लाख और यहाँ पे भी वन लाख। क्लियर है? अब आते हैं इन्वेस्टमेंट एंड डिपॉजिट। मुझे बताओ आपके पास कोई इन्वेस्टमेंट पड़े हैं, आपके एसेट है कि लायबिलिटी है? डेफिनेटली आपका एसेट है यार। Date, particulars and amount, date. चलिए मुझे बताओ डेट क्या होगी? हमारे पास क्या डेट है? हमारे पास डेट क्या है? First January 2022, to balance, yes 15% के आसपास है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। कितना बैलेंस है? One lakh fifty thousand. One lakh क्या है? Fifty thousand. क्लैरिटी है? थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर क्यों आएगा बेटा? तो एक जनवरी 2000 को क्या हो जाएगी डेट? 2022। बेटा न्यू ईयर बनाया ना अपन ने, अगर 2021 से मानो इकतीस दिसंबर है, अपन पार्टी कर रहे हैं और वो 2021 है, तो अगले दिन कौन सी जनवरी होगी? कह रहा नया साल होगा। आओ बेटा, तो मुझे बताओ क्या यहाँ तक की कहानी क्लियर है? बेटा अभी भी क्लियर नहीं हुआ? हाँ जी चलिए, तो मैं ये कह रहा हूँ गाइस, अगर हमने ये कर लिया, अब मुझे बताओ यहाँ पे क्या हो रहा है? हमने ये बेचा और हमने कैसे बेचा? ये एट पार। कैसे बेचा? एट पार। तो 28 फरवरी 2022 मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा? बाय बाय बैंक, मतलब हमने बेचा और बैंक में पैसा आ गया। कितना पैसा आया? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। मुझे बताओ क्या यहाँ तक की कहानी क्लियर है? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। क्या यहाँ तक की कहानी क्लियर है? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, सही है। अब आप समझना, अब मैंने कहा मेन बैंक अकाउंट है यार, क्या है मेन बैंक अकाउंट? ये समझना हमें बहुत जरूरी है। मैंने कहा अगर बैंक अकाउंट में आपको सारे के सारे बहुत सारे ट्रांजैक्शंस आपको यहाँ पे बनाने पड़ सकते हैं, आपके दिमाग में सेटअप होना बहुत जरूरी है कि यार बैलेंस कहाँ से आ रहा है और कहाँ जा रहा है। मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ, बैंक का एग्जिस्टिंग बैलेंस कितना था जो हमने बात की थी? कितनी बात की थी? नौ लाख। तो क्या अपन ये कहें कि एक जनवरी 2022 हमारे बैंक का जो बैलेंस था वो नाइन लैक्स था।
कितना था बेटा? नाइन लाख। नौ लाख रुपए का हमारा बैलेंस था, हाँ या ना? कितने का बैलेंस था? नौ लाख रुपए का बैलेंस था। आप मुझे बताओ अगर नौ लाख रुपए का बैलेंस था और अब मेरे पास पैसा क्या क्या आया होगा, एक बार चेक करना स्टार्ट करो। सबसे पहले इन्वेस्टमेंट को पकड़ते हैं। मुझे बताओ मैंने इन्वेस्टमेंट अगर बेची तो मैंने सबसे पहले कौन सी डेट को बेची? अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार बाईस। तो यहां पे मेरे पास क्या आया बेटा? इन्वेस्टमेंट नाम से आया और मेरे पास कितना पैसा आया? डेढ़ लाख। अब आप समझना, मैंने इन्वेस्टमेंट बेची अट्ठाईस फरवरी को, क्वेश्चन कहता है इन्वेस्टमेंट के ब्याज आपको इकतीस दिसंबर मिलता है वैसे हर साल, तो मैंने कहा यार इकतीस दिसंबर तक का तो मिल रखा होगा, बट ये दो महीने का ब्याज तो मिलेगा। अरे हाँ या ना? तो यहाँ पे आएगा टू इंटरेस्ट, आएगा या नहीं आएगा? टू इंटरेस्ट कितना? One lakh fifty thousand multiplied by four percent multiplied by two by twelve. अरे हाँ या ना? कितना आया बोलो मेरे प्यारे लाडलो, कितना आया? एक हजार रुपए। पक्का सही है या गलत है मुझे बताओ। अब उसके बाद में हमने क्या क्या किया, किस किस को पेमेंट किया हमने? हमने डिबेंचर्स को पेमेंट किया, तो यहां पे क्या लिखेंगे? Twenty eighth of Feb two thousand twenty two, क्या लिखेंगे हम? By debenture holders. कितना पेमेंट करोगे डिबेंचर होल्डर्स को बोलो भैया? टेन लाख टेन थाउजेंड। अरे हाँ या ना? कितना हुआ? Ten lakh ten thousand. क्यों टेन लाख टेन थाउजेंड? अब मुझे एक बात बताओ, ये जो डिबेंचर है इन पे भी इंटरेस्ट इकतीस जनवरी तक का ही, इकतीस दिसंबर तक का ही दिया हुआ है, इनको भी तो इंटरेस्ट दोगे दो महीने का? अरे हाँ या ना? बताओ ना यार। अगर टेन लाख रुपीस के डिबेंचर्स थे, छह परसेंट का इंटरेस्ट देना था, तो दो महीने का इंटरेस्ट कितना होगा? कितना होगा? क्या कन्विंस्ड हो गया? दिमाग में सेटअप है अपन क्या बात कर रहे हैं? पक्का? आप देखो हम क्या कर रहे हैं, हम बहुत मतलब मतलब अगेन मतलब क्या नाम बड़ा हो जाता है ना Redemption of डिबेंचर, तो ऐसा लगता है अरे और रिडम्पशन कुछ भारी होगा, कुछ भारी होगा। मतलब रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स भारी है मैं कह सकता हूँ, मतलब कॉन्सेप्ट है उसमें, इसमें कुछ भी ज्यादा नहीं है, इसमें लेजर ही लेजर छाप और कुछ नहीं है इसमें। मतलब आप देखो हम कर क्या रहे हैं, हमें सिर्फ एक कॉन्सेप्ट पता होना था इसमें, एक तो डीआरआर का दस परसेंट का बैलेंस और डीआरआई का कितना बैलेंस, पंद्रह परसेंट, उसके अलावा और कुछ पता नहीं करना है। नॉर्मल लेजर बन रहा है, क्या बन रहा है? नॉर्मल क्लास इलेवेंथ का एट्थ चैप्टर नाइन्थ चैप्टर वो है ये यार, और कुछ भी नहीं है इसमें। अरे लेजर नाम से चैप्टर नहीं था क्या, ढूंढ रहा मन में कहाँ था।
क्लैरिटी है? आप मुझे बताओ क्या इसके अलावा और कोई ट्रांजैक्शंस है? तो इसको फटाफट अब आप फटाफट अब आप पहले इन लेजर्स को बनाओगे या पहले नोट्स को बनाओगे? ऊपर लेजर बनाओ पहले। और ट्रांजैक्शन याद करो, कोई ट्रांजैक्शन रह गया क्या बैंक का? क्या बेटा, इन्वेस्टमेंट पे इंटरेस्ट मिली, हाँ नहीं तो वो तो इंटरेस्ट अकाउंट बनाओगे तब करोगे ना। अरे अभी पहले चार बना ले बेटा, तो ये चार कंप्लीट करो पहले, उसके बाद बनाएंगे अपन।
कोई है क्या बेटा जो सौ रुपए में तीन चार चांटे मार सकता है? तेरे को खुद को ही तो मारने हैं। ऐसा क्वेश्चन कहाँ से लाता है? है बेटा? नहीं नहीं बनवाऊंगा मैं, बट मैंने कहा अभी ये चार बना ले बेटा।
क्या बेटा? हाँ अभी देंगे, पहले अभी करने तो, तो पूरा, उसके बाद रिकैप देंगे।
ठंडा लग रहा है कि गर्मी लग रही है बताओ मुझे। ठंडी लग रही है? ऐसे बच्चा कहता है ठंड लग रही है, इतना अच्छा लगता है, my investment is working, it's internal eternal satisfaction.
हाँ जी, डन के not done? Last one and half minute, फिर अपन आगे बढ़ेंगे। नहीं होगा उसमें। तू कहाँ घूमने गया था?
Shall we start? Shall we start, guys? Shall we start? Okay, let's begin. So guys, let's begin. मैं कह रहा था यार, अब और छोटे छोटे अकाउंट्स अगर आपको देखने, जैसे इंटरेस्ट का अकाउंट बना सकते हो, क्या बना सकते हो? इंटरेस्ट। इंटरेस्ट का क्या करोगे? जो भी ये इंटरेस्ट आया या जो भी इंटरेस्ट आपने पे किया एट द ईयर एंड आप कहाँ डाल दोगे इसको? पीएनएल में। कहाँ डाल दोगे? पीएनएल। तो आप चाहो तो इंटरेस्ट और उनका अकाउंट बना सकते हो। एक चीज ध्यान रखो, मैं जो यहाँ पे बोला था, हम लोग सारी की सारी डेट्स यहाँ पे 28 डेट ऑफ रिडम्पशन वाली ही डालते हैं। आप चेक कर लो पूरे में हम कहाँ डाल रहे हैं, डेट कौन सी डाल रहे हैं हम, रिडम्पशन की। दूसरा एक और चीज आप कर सकते हो, डेट ऑफ रिडम्पशन आ गई यहाँ पे। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कई बार क्या होता है, कई बार आप जब रेफरेंस बुक या कहीं कुछ इधर उधर से क्वेश्चन देखोगे, कई बार ऐसा भी होता है कि ये जनरल रिजर्व ईयर एंड पे ट्रांसफर कर रहे होते हैं। हमें वो वाली चीज से दूर रहने का है, हमें जिस दिन रिडम्पशन हो रहा है हम वही वाली डेट डालेंगे, इसलिए मैंने पॉइंट आउट करके अलग से आपको बता रहा हूँ। क्लैरिटी है? आप कई बार आंसर देखोगे आपको last day of the year में ये ट्रांसफर करते हुए दिखेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। जिस दिन रिडम्पशन हो रहा है उसी दिन डीआरआर का बैलेंस कहाँ चले आएगा, कहाँ चले आएगा? ओके, दिमाग में सेटअप हो गया। चलो एक काम करो, डिबेंचर होल्डर्स का अकाउंट बना दो मेरे लिए, डिबेंचर होल्डर्स का अकाउंट बना दो मेरे लिए। ले लो ना बैलेंस, निकालो ना बैलेंस, क्या दिक्कत है? 28 ही देगा ना बेटा, और कौन सी डेट देगा?
हाँ जी, चलो गाइस जल्दी जल्दी बनाओ डिबेंचर होल्डर का अकाउंट यार। डन है कि नॉट डन है? बनाया डिबेंचर होल्डर का अकाउंट? क्या बनाया डिबेंचर होल्डर के डेबिट साइड क्या डाला? क्या डाला? Very good. क्रेडिट साइड क्या डाला? By six percent amount, credit side by six percent mortgage debentures कितना? टेन लैक्स, और बाय प्रीमियम ऑन रिडम्पशन कितना? टेन थाउजेंड। तो टोटल टू बैंक में डेबिट साइड क्या आया? टेन लाख टेन। गाइस आप समझ रहे हो ना, ये डिबेंचर्स वाला मतलब ठीक है यार, अपने डाल दिया इन्होंने, बट ये जो अभी चल रहा है ना इसमें लेजर का ही पार्ट है। कौन सा वाला पार्ट है? लेजर। एंट्री वाला कल हमने कर लिया था, सारी की सारी एंट्रीज आज हम उनको वापस टेस्ट कर रहे हैं, राइट। चलिए जब ये हो जाएगा इस, ये हो जाए उसके बाद में आपको क्या करने का है, जब ये हो जाएगा इस उसके बाद आपको ये कॉपी कर लेने का है।
एक बार रिडम्पशन का कॉन्सेप्ट समझने के बाद तो कंप्लीटली एक प्रोसीजरल टॉपिक बन जाएगा ये। जल्दी कॉपी मारो guys. Shall we start? Shall we start? Start करेंगे गाइस। वन मिनट गाइस, फिर स्टार्ट करेंगे।
चलिए, सो मेरे प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू, यहां पे आपको क्वेश्चन ऑलरेडी क्लैरिफाई करके दे रखा है कि भैया यहां पे क्या है। The balances appeared in the books of Paradise Limited, unlisted company other than AIFI, banking company, NBFC company, HFC company, right? और बैलेंस क्या है? डिबेंचर्स में सात लाख पचास हजार, डीआरआर में पच्चीस हजार, डीआरआर इन्वेस्टमेंट में one lakh twelve thousand fifteen percent represented by ten percent. ये टेन परसेंट क्या है बेटा? जो इन्वेस्टमेंट किया उस पर ब्याज कितने का? टेन परसेंट का। ब्याज कितने का? Ten percent. And how many one one two five secured bonds of the government of rupees hundred each. इसका मतलब one one two five double zero की वैल्यू आ गई, हाँ या ना? यही तो था यहाँ पे। चलिए, annual contribution to the DRR was made on thirty first of March every year. On thirty first March two thousand twenty two balance in the bank was seven lakh fifty before receipt of interest. The investment were realized at par for redemption of debenture at a premium of ten percent. Redemption कितने परसेंट प्रीमियम पे हो रहा है? टेन परसेंट. चलिए, you are required to prepare the following debentures account, DRR account, DRR investment account, bank account, debenture holders account. क्या ये पांचों अकाउंट हमने बनाना सीख लिए हैं? बट ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा। पहले हम लोग क्या करेंगे, एक बार पहले पूरा क्रॉस चेक करेंगे सारी चीजों में क्या है क्या नहीं है। मुझे बताओ डीआरआर का बैलेंस कितना होना चाहिए? डीआरआर का बैलेंस कितना होना चाहिए? तो टेन परसेंट कितना होना चाहिए? सेवेंटी फाइव। एग्जिस्टिंग कितना है? पच्चीस। और कितना ट्रांसफर करोगे? अब देखो सवाल ये उठता है कि ये ट्रांसफर कब करोगे भैया? इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को आप रिडम्पशन कर रहे हो यार, इसका मतलब एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को बैलेंस तो होना चाहिए। अरे हाँ या ना? तो, तो तुम तो साल खुलते ही ट्रांसफर कर दोगे पीएनएल से। ये कह रहा है ना इकतीस मार्च को करते हो हर साल, ठीक है, पिछले साल तक हो जाना चाहिए था, नहीं हुआ ना, तो एक अप्रैल को खुलते ही कर डालो। तो पचास हजार कहाँ ट्रांसफर कर दोगे? डीआरआर। पचास हजार कहाँ ट्रांसफर कर दोगे? डीआरआर। अब ध्यान सुनना, पहली चीज बता दी। दूसरा, सेवन लाख फिफ्टी का पंद्रह परसेंट निकालना, सेवन लाख फिफ्टी का पंद्रह परसेंट निकालना, ग्यारह लाख, कह रहा ग्यारह लाख, क्या एक लाख बारह हजार पांच सौ है हमारे पास रिटर्न? ग्रेट, तो ये भी काम हो गया, मतलब वन टू थ्री आपको समझ में आने लग गया, राइट। अब आते हैं हम आ, हम आते हैं हम आते हैं रिडम्पशन एट पार हुआ, मतलब इन्वेस्टमेंट्स वर रियलाइज एट पार, मतलब एक बारह का एक बारह मिल गया। तो हम चेक कर लेते हैं हमारे पास पुराना पैसा कितना था, पुराना पैसा कितना था, सात लाख पचास हजार। इन्वेस्टमेंट कितनी बेची? एक लाख बारह हजार पाँच सौ, राइट। फिर छोटा मोटा इंटरेस्ट आया गया, मतलब हमारे पास बैलेंस रहेगा, आया ना। हमें देने का कितना है? आठ लाख पचास हजार। कितना देने का है? आठ लाख पचास हजार। आठ लाख पच्चीस हजार देना है ना, प्रीमियम भी तो दोगे ना दस परसेंट यार। You are redeeming the debentures at premium, how much you will pay? Ten percent more, so eight lakh twenty five thousand. Cash है आपके पास, मिल जाएगा इतना, कोई टेंशन वाली बात नहीं। तो अब बेटा पुराने वाले क्वेश्चन को बेस लो, पांचों खाते छाप डालो आराम से समय लेके, पंद्रह मिनट ले लो, बीस मिनट ले लो, मैं एक एक अकाउंट बनवाऊंगा, मैं एक एक अकाउंट बनवाऊंगा। आप फटाफट फटाफट इसको करो। सारे फिगर्स मैंने बता दिए हैं यार, आपको सिर्फ लेजर में पोस्ट करने का है।
अरे यार इतनी देर में बने ही नहीं। कितने बने ना अकाउंट तुम्हारे? पहला, दूसरा, तीसरा कितने बने? पहला हो गया रेडी? पहला हो गया। चलो रफ में चेक कराऊं क्या मैं? और बैंक का नेगेटिव आ गया मैम, नेगेटिव आया, ऐसे कैसे? चेक करते हैं, चेक करते हैं। पहले एक सेकेंड, एक सेकेंड, चलो बना लो। दो मिनट और दे रहा हूं, फिर स्टार्ट करूंगा मैं। लास्ट टू मिनट्स, फिर प्लस माइनस करेंगे सारा। गाइस हो गया? चलिए डिस्कस करते हैं, डिस्कस करते हैं। मैं देखो रफ में ऐसे बना के दिखा रहा हूं so that you only can check कि हाँ भैया सही है कि गड़बड़ है, तुमने कहाँ गड़बड़ करी तुम्हें पता पड़ जाएगा। सबसे पहले डिबेंचर्स का नाम दे रखा है क्या हमें? कितना? तो आपने ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर्स बनाया होगा, राइट? आप मुझे बताओ आपने अमाउंट क्या लिखा होगा यहाँ पे, बाय बैलेंस बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन कितना था? सेवन लाख फिफ्टी। पैसा कहाँ गया? यहाँ पे क्या लिख दिया होगा आपने? टू डिबेंचर होल्डर्स। क्या ये अकाउंट आपने क्लोज कर दिया? इसमें तो कुछ ऐसे ज्यादा दिमाग वाली बात थी भी नहीं। चलिए, तो मैं फॉर्मेट वॉर्मेट कुछ नहीं बना रहा हूं, मैं सिर्फ बता रहा हूं कि आइटम अकाउंट में क्या क्या आना था। उसके बाद में हमारे पास दूसरा अकाउंट कौन सा था? डीआरआर। डीआरआर अकाउंट जो हमें बनाना था, आप मुझे बताओ डीआरआर का बैलेंस कितना था आपके? कितना था? 25,000। बैलेंस कितना चाहिए? बैलेंस कितना चाहिए? 75। तो और कितना ट्रांसफर होगा? ये क्या करोगे आप? कितना? सही है। तीसरा account D R investment. Investment का नाम क्या है हमारे पास? हाँ जी, व्हाट इज द वैल्यू? एक लाख बारह हजार पाँच। सही है गलत है? सही है। बोलो मेरे प्यारे बच्चों, क्या किया आपने? इसको बेच डाला। यहाँ पे क्या डाला आपने? बाय बैंक। अमाउंट कितना? One lakh twelve thousand five. Great, account close हो गया। बोलो भैया, बैंक अकाउंट। अब बच्चे कह रहे हैं बैंक अकाउंट बनाओ सर, बैंक अकाउंट हमारे नेगेटिव आ गया, बैंक अकाउंट नेगेटिव आ गया। मैंने चेक कराया था, नेगेटिव कैसे आ गया? आ जाओ इधर, एक सेकंड एक सेकंड। टू बैलेंस क्या है बैलेंस आपका इसमें? सेवन लाख। मुझे बताओ इन्वेस्टमेंट कितने का बिका और इन्वेस्टमेंट में इंटरेस्ट कितना आया? बिका कितने में? ठीक है, और इंटरेस्ट कितना आया? सही है। हाँ जी, बाय साइड में क्या डाला आपने? कितना? Eight lakh twenty five thousand. हाँ जी, और बेटा एक बात बताओ, हम कौन सी डेट को रिडम्पशन कर रहे हैं? End of the year. Very good बेटा। मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे एक अप्रैल लिखा हुआ है, which is the beginning of the year. तो हम डिबेंचर का इंटरेस्ट तो दे चुके होंगे ना इकतीस मार्च को। है क्या कर रहा है? बिगिनिंग ऑफ द ईयर ना, तीन बार बोल चुका है, है, है। एक सेकेंड बेटा, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, समझो, बिल्कुल सही बोल रहे हो। हमें यहाँ पे डेट जो दे रखी है, मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे जो डेट दे रखी है कौन सी डेट है हमारे पास? Opening date. अब मुझे बताओ यहाँ पे जो मुझे डेट दे रखी है वो कौन सी डेट दे रखी है? ओके, मुझे क्लोजिंग में क्लियरली सबसे पहले ऊपर वाली डेट, मतलब पुराना तो कोई चक्कर नहीं है। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपको यहाँ पे बैंक का बैलेंस दे रखा है सेवन लाख फिफ्टी। कितना दे रखा है? Seven lakh fifty. अब मुझे बताओ आगे इसमें क्या लिख रखा है? It is before, this bank balance is before payment of interest या before payment receipt of interest. Got the meaning? हमें जब क्वेश्चन क्लियरली बता रहा है कि ये बैंक बैलेंस सबके बाद है, सिर्फ एक चीज को छोड़ के, और वो एक चीज क्या है? Receipt of payment. अरे हाँ या ना? इसका मतलब बाकी जितने भी खर्चे होंगे वो सब हम प्लस माइनस कर चुके होंगे। हाँ, उसके बाद हम जो रियलाइज करेंगे, उसके बाद जो हम पेमेंट करेंगे, वो सारे के सारे हमें माइनस करने। यस के नो? वापस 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 वापस। मैंने कहा क्वेश्चन हमें कह रहा है कि बैंक का बैलेंस साढ़े सात लाख रुपए है इंटरेस्ट रिसीव होने से पहले वाला। इसका मतलब बाकी जो नॉर्मल एडजस्टमेंट है वो तो सब हो चुके हैं, एक्सेप्ट what बेटा? Receipt of interest. अरे हाँ या ना? क्या दिमाग में सेटअप हुआ मैं क्या बोल रहा हूं? अब अगेन दूसरा, अगर मैं जो दूसरा क्वेश्चन था जो मैं समझाना चाह रहा था, बट वापस मैं इसी क्वेश्चन पे आ गया। मैं कह रहा हूं अगर मान लो यहाँ पे डेट एक अप्रैल दो हज़ार बाईस दे दी होती, क्या दे दी होती? एक अप्रैल दो हज़ार बाईस, मतलब ये थर्टी फर्स्ट मार्च की जगह एक अप्रैल दो हज़ार बाईस दे दी होती, तो मैं अजम्पशन वैसे भी मानता अगर यहाँ पे लिखा हुआ नहीं होता कि सब कुछ आ चुका है, सब कुछ जा चुका है। स्टोरी समझ में आ रही है मैं क्या कह रहा हूँ? डेट की रेलेवेंस समझ में आ रही है? अगर मेरे को एक अप्रैल दे रखी है तो ये बेसिक अजम्पशन है कि सब कुछ आ चुका है, सब कुछ जा चुका है, हाँ या ना? बट यहां पे मेरे को बैलेंस दे रखा है इकतीस मार्च और ये बोल रखा है कि रिसिप्ट ऑफ इंटरेस्ट से पहले वाला है ये बस। इसका मतलब बाकी जो नॉर्मल एडजस्टमेंट है वो हो चुके हैं, हमें इंटरेस्ट जो देना था वो हम दे चुके हैं। अरे यस के नो यार। चलिए, हाँ सर ये लाइन नहीं लिखी हुई होती तो क्या करते हैं हम? तो आप दोनों वाले में से कोई भी साइड जा सकते थे, आ रहा समझ में, बट आप नोट लिखते, क्या लिखते बेटा आप? नोट लिखते। क्लैरिटी है, दिमाग में सेटअप है। चलिए अब मुझे बताओ बैलेंस कितना आया आपका? बैलेंस कितना आया?
वन लाख तो कैसे आएगा? यहाँ पे बैलेंस कितना, टोटल कितना आया? नहीं, ये टोटल कितना आया? Seven five eight lakh seventy three, यहाँ पे फोर्टी एट, सही है। मुझे बताओ डिबेंचर होल्डर अकाउंट बनाना जरूरी थोड़ी है? डिबेंचर होल्डर तो आपके दिमाग में वैसे भी सेटअप हो ही जाएगा। अरे हाँ या ना? क्या डिबेंचर होल्डर आपके दिमाग में वैसे भी सेट हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा यार। Let's try to understand this. क्या आपके दिमाग में सेटअप हो रही है सारी की सारी चीजें? प्लीज कॉपी, अगर कहीं गड़बड़ थी प्लीज कॉपी, और जहां आपने गड़बड़ करी इंटरेस्ट वाली वहां पे आप प्लीज लिख लो इंटरेस्ट क्यों नहीं लेंगे, वो मैंने आपको समझा दिया। क्लियर है? क्योंकि क्वेश्चन कह रहा है कि रिसिप्ट ऑफ इंटरेस्ट से पहले वाला बैलेंस है ये, तो हम वही मानेंगे ना यार। वो फिर आप दोनों में से किसी भी केस में जा सकते थे, आप नोट लिख देते। डन है गाइस? चलिए सो गाइस लेक्चर को यही रैप अप करते हैं। आई होप आपके दिमाग में सेटअप हो गया होगा क्या क्या हमने पढ़ा। हमने कल पूरे कॉन्सेप्ट पढ़े, टोटल कितने कॉन्सेप्ट पढ़े? सात। कितने कॉन्सेप्ट पढ़े? सात। एक बार फटाफट बता दो। नंबर वन क्या था? Concept of DRR, number of entries. Number two investment in कितना एंट्रीज, कितना एंट्रीज? वन के दो। नेक्स्ट इंटरेस्ट एंट्रीज, एक रिसिप्ट की एक ट्रांसफर की। नेक्स्ट सेल ऑफ एंट्री कितनी? नेक्स्ट ड्यू और पेमेंट। उसके बाद right of the premium, transfer to general reserve, transfer to. क्या कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में सेटअप है गाइस? पक्का अच्छे से आगे अपने को अगले लेक्चर में मिलेंगे, इसी के आगे कंटिन्यू करेंगे, बचे हुए मेथड्स को आगे कैरी डाउन करेंगे। चलेगा? चले मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye. पढ़ाई कर रहा है।